Hey everyone, this is Madhu और मैं आज जो है वोकैब की एक नई वीडियो लेकर के आई हूँ। मैं बहुत दिनों के बाद वोकैब कराने जा रही हूँ। उसमें आपके चैनल पे ना लगभग आठ वीडियोस पड़ी हुई हैं वोकैब की। आज मैं नाइन्थ वीडियो शूट कर रही हूँ। तो देखिए एटी तक हो चुका है वोकैब, एटी वन से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो एटी वन में पहली में पहली मीनिंग हमारी बैडीनेस, इसका मतलब होता है मजाक में चिढ़ाना, प्लेफुल टीसिंग या फिर बैंटर, ठीक है। तो चलिए इसको अब हम लोग ट्रिक से कैसे याद करेंगे ये देख लेते हैं। तो इसको इसको हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, जैसे कि यहाँ पे बड़ी और नेस को हम लोग नोज से रिलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग एक ट्रिक बनाएंगे बड़ी नोज करके, ठीक है। यहाँ पे बड़ी प्लस नोज, ओके। तो आप ऐसे रिलेट करिए कि कोई क्लासरूम है, उसमें एक बच्चा है जिसकी नोज़ थोड़ा सा आगे से निकली हुई है, उसकी नोज़ बड़ी हुई है, बड़ी है। तो तो जो क्लास के बच्चे हैं सब क्या करते हैं, उसको बहुत ही टीस करते हैं, बहुत उसको मजाक मजाक में चिढ़ाते हैं कि बड़ी नोज़ वाला लड़का, बड़ी नोज़ वाला लड़का। तो इस टाइप से बैडी नेस को हम लोग रिलेट करेंगे बड़ी नोज़ से, जिसकी नोज़ बड़ी है उसको लोग क्या करते हैं, बच्चे मजाक में चिढ़ाते हैं। ओके, I hope आप लोगों को याद हो गया होगा। उसके बाद देखते देखते हैं नेक्स्ट मीनिंग। तो नेक्स्ट मीनिंग है हमारी बैफल। बैफल का मतलब होता है चकरा देना, ठीक है, या फिर कंफ्यूज कर देना, ठीक है। तो अब देखिए बैफल को हम लोग कैसे याद करेंगे, बैफल को हम लोग रिलेट कर लेते हैं वेफेलो से, क्योंकि वेफल और वेफेलो मतलब मिलता मिलता जुलता शब्द है ना। तो देखिए वेफेलो से रिलेट कर लेते हैं इसको, एक स्टोरी के माध्यम से हम लोग समझते हैं कि कोई गांव है, वहाँ पे एक पर्सन है, उनके पास एक भैंस होती है, ठीक है। अब भैंस क्या करती है, कभी कभी देखिए भैंस जब ढीली बंधी होती है ना तो वो भाग जाती है। तो भैंस दोपहर में वो अंकल जी खाना खाने चले जाते हैं और भैंस क्या करती है, अपना जो रस्सी होती है उसको खोल के भाग जाती है, ठीक है। अब वो वापस आकर के देखते हैं तो वहाँ पे भैंस नहीं होती है। तो अब इतनी धूप होती है कि धूप में बेचारे ढूंढ ढूंढ के उसको बहुत ही परेशान हो जाते हैं, ठीक है। बाद में वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि इधर से ढूंढूं, उधर जाऊं, कौन से डायरेक्शन में जाऊं, और ये सोच सोच के क्या होता है उनका दिमाग एकदम चकरा जाता है, ठीक है। तो बफेलो मतलब बफेलो को ढूंढते हुए अंकल जी का जो दिमाग है वो चकरा जाता है, ठीक है। तो वेफेल का मतलब होता है चकरा देना, ठीक है, कंफ्यूज होना, ओके। वेफेलो मतलब वेफेल मतलब चकरा देना या फिर कंफ्यूज होना। उसके बाद देखिए अगला मीनिंग है हमारा बैट। तो बैट का मतलब होता है चारा। चारा मतलब जो गाय भैंस को खिलाया जाता है ना, इसे हम बोलते हैं स्नेर बोलते हैं, ट्रैप बोलते हैं या फिर डिको बोलते हैं। और उसके अलावा इसे जो है हम लोग बेट का मतलब चारा, उसके साथ साथ प्रलोभन देना भी होता है, ठीक है। किसी को लालच देना, किसी को कुछ चीज़ का लालच दे करके उसे फंसाना, इस टाइप से है, ठीक है। तो बेट को देखिए अब हम लोग कैसे याद करेंगे, तो इसको याद करने की ट्रिक देख लीजिए, इसको कैसे याद करेंगे।
तो देखिए इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। सबसे पहले इसको बी को हम लोग अलग कर लेंगे और एट को अलग कर लेंगे, ठीक है। ऐसे याद कर लेंगे, बी को अलग कर लेंगे और एट को अलग कर लेंगे, ठीक है। और एट से हम लोग रिलेट कर लेंगे ईट वाला एट, ठीक है। तो एट से रिलेट कर लेंगे कि खाना, ठीक है। एट को हम लोग ईट से रिलेट कर लेंगे, ठीक है। ईट मतलब खाना। और बी बी को हम लोग रिलेट कर लेंगे भैंस से, ठीक है। बी को हम लोग किससे रिलेट करेंगे, भैंस से, ठीक है। तो बी बैट बीट को हम लोग किससे रिलेट करेंगे, भैंस ईट, ठीक है। भैंस क्या करती है, ईट करती है। तो भैंस क्या खाती है, भैंस क्या खाती है, तो भैंस चारा खाती है, ठीक है। तो बैट को हम लोग रिलेट करेंगे बी को भैंस से और ईट को हम लोग किससे, ईट मतलब खाने वाले ईट से रिलेट करेंगे, ठीक है। तो बैट का को हम लोग रिलेट करेंगे भैंस खान, भैंस चारा खाती है, ठीक है। इस टाइप से रिलेट करेंगे ना तो अभी आपको लग रहा होगा कि नहीं याद होगा, लेकिन अगर एग्जाम में आएगा ना तो आपको यही सारी बातें याद आएंगी। तो आप लोग ऐसी जो tricks होते हैं ना, tricks इसीलिए होते हैं कि आपके एग्जाम में आपको याद आए, ठीक है। तो बेट मतलब होता है चारा या फिर स्नेयर, ट्रैप या डिकोय, ओके। उसके बाद देखते हैं अगला, अगला मीनिंग हमारा बेलफुल। बेलफुल का मतलब होता है घातक, इसको या फिर हानिकारक या फिर डेडली, ठीक है। तो अब देखते हैं बेलफुल को हम लोग कैसे याद करेंगे। तो बेलफुल को हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो इसका देखिए ट्रिक बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, वो दूर से दिख रहा है ना बेल फुल, ठीक है। तो अब देखिए बेल को हम लोग ऐसे रिलेट करेंगे, आपने कोई भी पुरानी मूवीज़ देखी होंगी नाइन्टीज़ की, तो उसमें देखिए क्या होता है कि कोई आ, कोई भी हीरो होता है, ठीक है। तो अगर उसको ऐसे ही मतलब वो निर्दोष होता है, फिर भी क्या करते हैं लोग उसको, उसके ऊपर कोई भी इधर उधर का इल्ज़ाम लगा करके उसको जेल में डलवा देते हैं, ठीक है। अब वो जेल में बंद रहता है, फिर क्या करता है, फिर जब उसको बेल मिल जाती है तो बहुत ही गुस्सा आ जाता है कि जो है मैंने कुछ क्राइम नहीं किया था, फिर भी मुझे इन लोगों ने क्या किया, जेल में डाल दिया। फिर वो क्या हो जाता है, बहुत ही गुस्से में बहुत घातक बन जाता है, ठीक है। बेल फुल मतलब बेल से छूटा हुआ हीरो क्या होता है, वो बहुत ही ज़्यादा घातक बन जाता है। उसके बाद वो जब बाहर आता है तो क्या करता है, जो भी जो लोग उसे मतलब जेल में डालते हैं उन सबसे क्या करता है, बदला लेता है, उनको मारता है पीटता है, ठीक है। तो बेल फुल को हम लोग ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि बेल से आया हुआ, बेल से छूटा हुआ जो जो भी इंसान होता है वो क्या हो जाता है, बहुत ही घातक हो जाता है या फिर हानिकारक हो जाता है, ठीक है। तो उसके बाद देखते थे देखते हैं अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है एटी फाइव। देखिए इसमें है बाल्क। बाल्क मतलब होता है अनिच्छुक होना या फिर to be unwilling to do something, ठीक है। तो चलिए इसको ट्रिक से देख लेते हैं, इसको कैसे याद करना है। तो देख लेते हैं, इसको हम लोग रिलेट कर लेते हैं, बालक को हम लोग रिलेट कर लेते हैं बल्कि से, ठीक है। बल्कि मतलब बट वाला, ठीक है, लेकिन वाला। तो उसको हम लोग बल्कि से रिलेट कर लेते हैं। अब देखिए कि कोई भी लेडी है, ठीक है, कोई भी गर्ल है, आप उसको कोई काम बता रहे हैं, उसकी मम्मी उसको कोई काम बता रही है, ठीक है, कि जाओ बेटा ये काम कर लो, चलो झाड़ू लगा लो, ठीक है। अब वो क्या कर रही है, बार बार बल्कि कर रही है कि मम्मी जो है अभी नहीं करना है, ठीक है, बल्कि अभी थोड़ी देर में कर लेंगे, ये कुछ मतलब वो बार बार क्या कर रही है, अगर बगर कर रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि वो अभी काम नहीं करना चाहती, वो अनिच्छुक है, काम नहीं करना चाहती, उसका मन नहीं है। तो बार बार जो क्या करता है, जो बल्कि बोलता है, इसका मतलब है कि वो काम नहीं करना चाहता, ठीक है। वो क्या है, वो उस काम के लिए अनिच्छुक है, ठीक है। जो बार बार अगर मगर करता है उसका मतलब वो उस काम के लिए क्या है, अनिच्छुक है, ओके। उसके बाद देखते हैं अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है हमारा बालमी। इसका मतलब होता है गर्म या फिर प्लीजेंटली वार्म, ठीक है। तो इसको हम लोग ट्रिक से कैसे याद करेंगे, तो देखिए इसमें इसको हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, बाल को अलग कर लेंगे और माई को अलग कर लेंगे, ठीक है। तो क्या होता है कि जब लोगों लोग जो है थक जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तो क्या करते हैं, बाल में कैसा तेल लगाते हैं, बाल में गर्म तेल लगाते हैं, बाल में गर्म तेल लगाते हैं। इससे क्या होता है, इससे वो प्लीजेंटली वार्म, जिससे इनको बहुत ही ज़्यादा गर्माहट मिलती है, आराम मिलता है, ठीक है। ठंडियों में लोग कैसे क्या करते हैं, ठंडियों में लोग बाल में गर्म तेल लगाते हैं, जिससे क्या होता है उनको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है, ठीक है। तो बालमी मतलब गर्म, ठीक है। बाल में कैसा तेल लगाते हैं, गर्म तेल लगाते हैं, बालमी मतलब गर्म, ओके। उसके बाद देख लेते हैं हमारा अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है 87, इसमें है बेन। तो इसका बेन का मतलब होता है अभिशाप या फिर कर्स, ठीक है। जैसे बोन होता है ना, बोन का मतलब क्या होता है, वरदान, वैसे ही बेन का मतलब होता है अभिशाप। और इसका जो कर्स है, कर्स तो बहुत ही फेमस मीनिंग है, मतलब इसको तो सब लोग जानते होंगे। कर्स मतलब क्या होता है, अभिशाप होता है। वैसे बेन भी होता है, बेन का मतलब क्या होता है, अभिशाप होता है। तो इससे ना, इससे किसी ट्रिक की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि बेन सब लोगों को ऐसे ही याद हो जाएगा कि बेन का मतलब अभिशाप होता है, बोन का मतलब जो है वरदान होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम लोग अपना अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है बैंटर, ठीक है। तो बैंटर का मतलब होता है मजाक में चिढ़ाना, ठीक है। इसमें है conversation, conversation which is funny and not serious, ठीक है। मजाक मजाक में किसी को क्या करना, चिढ़ा देना, ठीक है, सीरियसली नहीं, ऐसे मजाक में कुछ भी कह देना। तो देखिए यहाँ पे ऐसे हम लोग इसको रिलेट करते हैं स्टोरी से कि क्लास है, उसमें एक लड़का है, उसका नाम है बंटी, ठीक है। लड़के का नाम क्या है, बंटी। अब उस बंटी को सब लोग क्या कहते हैं, बंदर बंदर कर करके मजाक में चिढ़ा देते हैं। मतलब जो लड़-, जो बंटी उसको क्या करते हैं लोग, उसको वो लोग बैंट, उसको वो लोग क्या करते हैं, बंदर कह करके क्लास में सारे बच्चे उसे चिढ़ाते हैं। तो बैंटर से, बैंटर को हम लोग रिलेट कर लेंगे बंदर से। तो बंदर, बैंटर मतलब बंदर और मजाक में चिढ़ाना, ठीक है। बंटी को लोग क्या कहते हैं, बंदर कह करके मजाक में चिढ़ाते हैं, ओके। उसके बाद देख लेते हैं अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है बार्ब। बार्ब का मतलब होता है कांटा या फिर sharp project, projection from fish hook, ठीक है। तो देखते हैं इसको हम लोग कैसे रिलेट करते हैं। बार्ब को इसको रिलेट करेंगे कांटे से। अब देखिए बार्ब जो है बार्बर से मिलता जुलता वर्ड है ना, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करेंगे कि जो बार्बर होता है ना, जो बार्बर होता है, बार्बर मतलब क्या होता है, बार्बर मतलब होता है नाई, ठीक है, जो क्या करता है, बाल वाल काटता है। अब बार्बर के पास बहुत ही ज़्यादा, जो है, नुकीले औजार होते हैं, जैसे कि शार्प औजार होते हैं, ठीक है। उनके पास क्या होता है, कैंची होती है और बहुत सारे उस तरह होते हैं, बहुत सारे टाइप के होते हैं। तो वो क्या होते हैं, एकदम नुकीले होते हैं। तो बार को हम लोग रिलेट करेंगे बार्बर से। बार्बर के पास क्या होता है, कटीले नुकीले औजार होते हैं, ठीक है। बार मतलब बार्बर, बार्बर मतलब बार्बर के पास क्या होते हैं, उनके पास नुकीले मतलब कैंची वैची होती है, जिसको हम लोग कांटे से रिलेट कर लेंगे, ठीक है, कांटा, ओके। उसके बाद देख लेते हैं हमारा अगला मीनिंग। अगला मीनिंग है बारबरिक। तो बारबरिक का मतलब होता है बर्बर, ठीक है, सेवेजली क्रूवल, जो बहुत ही क्रूवल होता है, बारबरिक मतलब क्रूवल। तो इसको हम लोग ऐसे याद करेंगे कि बा, अब देखिए इसमें दो वर्ड्स आ रहे हैं, बार बार और इक, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे पढ़ेंगे, बार प्लस बार, ठीक है, उसके बाद हम लोग इसमें लिखेंगे इक, ठीक है, बार बर इक, ठीक है। अब या, अब यहाँ पे है कि कोई भी इंसान है, ठीक है, कोई भी मम्मी है, ठीक है, वो अपने बच्चे से क्या कह रही है कि बार बार एक ही काम कह रही है, कि बार बार एक काम कह रही है कि बेटा कर लो, बेटा कर लो, बेटा नहीं सुन रहे हैं, तो मम्मी क्या हो जाएंगी, अब मम्मी जो है आ, इतना पोलाइटली तो बिहेव नहीं करेंगे, तो मम्मी कैस, कैसे बिहेव करेंगे उसके साथ, असभ्य व्यवहार करेंगे, उठा दो तीन थप्पड़ उसकी लगाने वाली है मम्मी। तो बार बार एक बार बार एक मतलब क्या हो जाएगा कि जब बार बार मम्मी एक ही काम करने के लिए बोल रही है, बच्चा नहीं कर रहा, तो मम्मी का व्यवहार कैसा हो जाएगा, असभ्य हो जाएगा। बर्बर का मतलब होता है असभ्य व्यवहार, ठीक है, क्रूवेल हो जाएंगी, गुस्से में उसको फिर थप्पड़ थप्पड़ लगाएंगी। तो I hope आप लोगों को ये टेन के टेन मीनिंग याद हो गए होंगे। तो एक बार हम लोग रिवाइज़ कर लेते हैं और उसके बाद के लिए इतना ही वीडियो, अगली वीडियो में जो है हम लोग आगे के टेन मीनिंग करेंगे। ओके, तो फटाफट से रिवाइज़ कर लेते हैं। देखिए बैडी नोज़ मतलब, बैडीनेस मतलब क्या होता है, मजाक में चिढ़ाना, इसको हम लोगों ने कैसे ट्रिक से याद किया था, बड़ी नोज़। बफेल मतलब होता है चकरा देना, बफेलो से रिलेट किया था। बैट मतलब हम लोगों ने, बैट मतलब क्या होता है, चारा होता है, इसको हम लोगों ने भैंस ईंट से रिलेट किया था। बेलफुल मतलब घातक या हानिकारक होता है, तो जेल से छूटा हुआ, बेल पे आया हुआ क्या हो जाता है, हीरो बहुत ही घातक हो जाता है। बाल को, बाल का मतलब होता है अनिच्छ, अनुच्छुक होना, मतलब जिसकी इच्छा ना हो, तो मतलब जो बार बार अलकी बल्कि करता है उसका मतलब क्या है, उसका काम करने का मन नहीं है। बाल में मतलब गर्म, या फिर बालों में लोग क्या करते हैं, ठंडियों में बालों में कैसे तेल लगाते हैं, गर्म तेल लगाते हैं, ओके। उसके बाद बेन का मतलब होता है अभिशाप। बैंटर का मतलब है बंदर बंदर कहकर के लोग क्या करते हैं, बंटी को चिढ़ाते हैं। उसके बाद बार्क का मतलब होता है कांटा, मतलब जो बार्बर होते हैं उनके पास क्या होते हैं, नुकीले औजार होते हैं। बारबरिक मतलब होता है बर्बर, मतलब जब मम्मी एक ही काम बच्चे से बार बार करने के लिए कहती है, बच्चा नहीं करता, तो मम्मी क्या हो जाती है, क्रूएल हो जाती है, बहुत ही असभ्य हो जाती है, फिर उसकी पिटाई लगाती हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये टेन के टेन मीनिंग्स अच्छे से याद हो गए होंगे और आगे के टेन मीनिंग हम लोग करेंगे कल अगली वीडियो में, ओके। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.